Hello everybody and welcome to today's video. तो आज के वीडियो में मैं सब कुछ डिस्कस करने वाली हूँ रिलेटेड टू एनालिटिकल पैराग्राफ, ठीक है। सो द थिंग इज़, मैंने एक और वीडियो बनाया हुआ है एनालिटिकल पैराग्राफ पे, बट वो जो वीडियो है वो मैंने तब बनाया था जब CBSE ने रिड्यूस्ड सिलेबस अनाउंस नहीं किया था, ठीक है। तो पहले जब CBSE ने रिड्यूस्ड सिलेबस अनाउंस नहीं किया था तो पहले टेन मार्क्स का आने वाला था एनालिटिकल पैराग्राफ, बट CBSE ने अब पूरा पेपर फॉर्मेट चेंज कर दिया है। अब एनालिटिकल पैराग्राफ फाइव मार्क्स का आने वाला है। तो आज के वीडियो में मैं हर चीज़ डिस्कस करने वाली हूँ रिलेटेड टू एनालिटिकल पैराग्राफ, ठीक है। ए टू जेड हर चीज़ डिस्कस होगी आज के वीडियो में। अलॉन्ग विद दैट मैं टेन एग्जाम्पल्स डिस्कस करने वाली हूँ। I will discuss ten examples on analytical paragraph. तो अगर आपने आज का वीडियो देख लिया तो आप लोग के एनालिटिकल पैराग्राफ में फाइव में से फाइव मार्क्स आ सकते हैं, this is guaranteed. Now the thing is, internet पे आप लोग को क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे एनालिटिकल पैराग्राफ के, क्योंकि बहुत टाइम से स्टोरी राइटिंग आ रही थी, ठीक है। इसलिए आज के वीडियो में मैंने दस दस एग्जाम्पल्स कराने का सोचा है आप लोग को, क्योंकि एग्जाम्पल से बहुत अच्छा समझ आता है, ठीक है। तो please make sure to watch this video till the end. Now let's start with the video. So what is analytical paragraph, ठीक है। सो बेसिकली अगर आप लोग को ये दिया हुआ है 2010 में इतनी पॉपुलेशन थी, ठीक है, 11 में इतनी पॉपुलेशन थी, यहाँ पर पॉपुलेशन है वाई एक्सिस पे और एक्स एक्स एक्सिस पे ईयर है, ठीक है। 2012 में इतनी पॉपुलेशन थी, 13 में इतनी पॉपुलेशन थी, ठीक है। इस तरीके से आप लोग को ये डेटा दिया हुआ है in the form of graph, ठीक है। सो um, आप लोग को इसको एनालाइज करना है, okay. So this is one example of analytical paragraph. आप लोग इसको पूरा एनालाइज करके लिखोगे कि भाई पॉपुलेशन जो है वो 2010 में बहुत कम थी, और अगर 2010 और 2011 की बात करें तो 2011 में पॉपुलेशन जस्ट डबल हो गई, ठीक है, और उसके बाद 2012 और 2013 में और बढ़ गई। तो इस तरीके से आप लोग को एनालाइज करना होता है, ठीक है। दूसरा अगर मैं एग्जाम्पल दूँ, लेटेस्ट एग्जाम्पल, आजकल सब वो एग्जाम्पल्स को देख रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी पैंडेमिक चल रहा है तो कोरोना वायरस, ठीक है, रोज़ आप लोग कोरोना वायरस केसेस को देखते हैं। आज के टाइम की अगर मैं बात करूँ तो daily sixty four thousand, sixty five thousand cases बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मैप आ सकता है, इस सॉरी इस तरीके से आप लोग के पास ग्राफ आ सकता है, पाई चार्ट आ सकता है, ठीक है, कुछ भी आ सकता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ मार्च की, तो मार्च में इंडिया में इतने कोरोना वायरस केसेस थे, ठीक है। अप्रैल की, अप्रैल में इंडिया में इतने कोरोना वायरस केसेस थे, मई मई में इतने थे, जून जून में बहुत ज़्यादा corona virus cases, sorry okay, जून में बहुत ज़्यादा कोरोना वायरस केसेस बढ़ गए। तो इस तरीके से आप लोग के पास कोरोना वायरस से रिलेटेड भी ग्राफ आ सकता है, ठीक है। तो कोरोना वायरस केसेस का मैंने एग्जाम्पल इसलिए दिया क्योंकि अभी आजकल आप लोग उस डेटा को देख रहे हैं, ठीक है। और एनालिटिकल पैराग्राफ का मतलब ही यही होता है कि आप लोग को कोई डेटा दिया हुआ हो और आप लोग उसको एनालाइज करके लिखें। तो सबसे पहले it's very important to understand what is analytical paragraph, ठीक है। पॉइंट नंबर टू, अब आते हैं इसके मार्किंग स्कीम और मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन पे, ठीक है। तो एनालिटिकल पैराग्राफ फाइव मार्क्स के आते हैं और आप लोग को 100 टू 200 वर्ड्स में इसका आंसर देना होता है, ओके।
हंड्रेड टू टू हंड्रेड नहीं, हंड्रेड टू वन ट्वेंटी वर्ड्स में इसका आंसर देना होता है। Okay, so first of all अगर बात करें मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन की तो फॉर्मेट होता है ज़ीरो पॉइंट फाइव मार्क्स का, ठीक है। फॉर्मेट के अंदर क्या आता है, सिर्फ आप लोग के एनालिटिकल पैराग्राफ के फॉर्मेट में आता है कि आप लोग को एनालिटिकल पैराग्राफ की हेडिंग लिखनी होती है, ठीक है, हेडिंग, और उसके बाद आप लोग को जो भी आप लोग पैराग्राफ लिख रहे हैं वो लिखना होता है। अगर आप लोगों ने ये फॉर्मेट फॉलो कर दिया तो आप लोग के 0.5 मार्क्स फॉर्मेट के पक्के हैं, ठीक है। I am repeating again, सिर्फ आप लोग को हेडिंग लिखनी है और हेडिंग के बाद जो भी आप लोग को एनालिटिकल पैराग्राफ लिखना है वो कंप्लीट करना है। अगर आप लोगों ने ये फॉर्मेट फॉलो करा तो 0.5 मार्क्स आप लोग को मिल जाएंगे, ठीक है। This is the format of analytical paragraph, ठीक है। Next is content. Content is of two marks. अभी के लिए कॉन्टेंट को मैं छोड़ देती हूँ because content मैं पूरे वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ, थ्रू आउट the video सिर्फ कॉन्टेंट डिस्कस होगा, तो अभी के लिए मैं कंटेंट को छोड़ रही हूँ। उसके अलावा आता है एक्सप्रेशन एंड कंसिस्टेंसी। तो एक्सप्रेशन एंड कंसिस्टेंसी के मिला के होते हैं 2.5 मार्क्स, ठीक है। सो 1.25 marks for expression and 1.25 marks for consistency, ठीक है। मैं आप लोग को डिटेल में बता देती हूँ। 1.25 marks for expression and 1.25 marks for consistency, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ, एक्सप्रेशन का, का, का क्या मतलब होता है कि आप लोग की ग्रामेटिकल मिस्टेक्स कितनी हैं, आप लोगों ने क्या वोकैबुलरी यूज़ करी है, ये सारी चीज़ें आ जाती है एक्सप्रेशन में, ठीक है। और कंसिस्टेंसी में क्या आता है, कंसिस्टेंसी में ये आता है कि जो भी आप लोग सेंटेंस लिख रहे हो वो सारे सेंटेंसेस एक दूसरे से रिलेटेड तो है ना, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप लोग, आप लोगों ने एक लाइन में लिखा कि भाई सिक्स परसेंट इंक्रीज इन पॉपुलेशन, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा सेंटेंस होना चाहिए वो इसी सेंटेंस से आ, मिला जुला होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप लोग दूसरे सेंटेंस में ऑल टुगेदर एक नया टॉपिक चालू कर दें, ठीक है। तो जो सारे सेंटेंसेस हैं उनके बीच में कोरिलेशन होना चाहिए, ठीक है, फ्लुएंसी होनी चाहिए। So this is what we call as consistency, ठीक है। तो 1.25 मार्क्स होते हैं एक्सप्रेशन के और 1.25 मार्क्स होते हैं कंसिस्टेंसी के। एक्सप्रेशन में आ जाती है आप लोग की grammatical mistakes, spelling mistakes, vocabulary, ठीक है। और कंसिस्टेंसी में आ जाते हैं आप लोग की फ्लुएंसी, ठीक है। सो एक्सप्रेशन और कंसिस्टेंसी के टोटल मिला के 2.5 मार्क्स होते हैं। Now let's just discuss about the content, ठीक है। कॉन्टेंट होता है टू मार्क्स का, ठीक है। तो मैं एक बार डिटेल में बता देती हूँ आप लोग को। देखो, अगर आप लोग के पास कोई भी एनालिटिकल पैराग्राफ आए तो उसके अंदर सबसे ज़्यादा मार्क्स होते हैं कंटेंट के, ठीक है। जैसे कि मैंने आप लोग को बताया एक्सप्रेशन भी 1.25 मार्क्स का है, कंसिस्टेंसी 1.25 की है, फॉर्मेट 0.5 मार्क्स का है। तो सबसे ज़्यादा मार्क्स जो हैं वो कंटेंट के ही हैं। तो आप लोग को कैसे अपना एनालिटिकल पैराग्राफ लिखना है, ठीक है। तो आप लोग को क्या करना है, अगर आप लोग के पास कोई भी क्वेश्चन आए, ठीक है, उसका आंसर आप लोगों को चार पैराग्राफ में डिवाइड करके लिखना है। I am repeating again, अगर आप लोग के पास कोई भी एनालिटिकल पैराग्राफ का क्वेश्चन आए उसका आंसर आप लोग को चार पैराग्राफ में डिवाइड करके लिखना है। अगर आप लोगों ने अपना आंसर चार पैराग्राफ में अच्छी तरीके से डिवाइड करके लिख लिया तो आप लोग के कॉन्टेंट में फुल मार्क्स मिल सकते हैं। Now let me explain in detail, ठीक है। अगर जो चार पैराग्राफ में आप लोग अपना एनालिटिकल पैराग्राफ डिवाइड करके लिखेंगे उसके अंदर से फर्स्ट पैराग्राफ कौन सा होना चाहिए, first paragraph should always be इंट्रोडक्शन, ठीक है। ये जो मैं बोल रही हूँ कहीं लिख लेना या फिर याद कर लेना, because this is very very important, ठीक है। चार पैराग्राफ में आप लोग का एनालिटिकल पैराग्राफ डिवाइडेड होना चाहिए। First paragraph should be introduction, second paragraph and third paragraph should be analysis, okay, and fourth paragraph should be conclusion. I am repeating again, first paragraph should be introduction, second paragraph, second and third paragraph should be analysis and fourth paragraph should be conclusion, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं पॉपुलेशन की, ठीक है, तो आप लोग को पॉपुलेशन का चार्ट दिया हुआ है, जो कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में भी आप लोग को एग्जाम्पल दिया था कि भाई 2010 में इतनी पॉपुलेशन है, 11 में इतनी है, 12 में इतनी है, ठीक है। तो आप लोग सबसे पहले first paragraph that is introduction paragraph में क्या लिखेंगे कि भाई इंडिया में जो पॉपुलेशन है वो बहुत तेज़ अमाउंट से बढ़ रही है, ठीक है, एंड ईयर बाय ईयर कभी-कभी तो पॉपुलेशन डबल भी हो जाती है एंड बहुत तेज़ पेस से इंडिया में जो पॉपुलेशन है वो बढ़ रही है। This is the introduction paragraph, ठीक है। Second paragraph, second and third paragraph में आप लोग पूरा एनालिसिस करके लिखेंगे, ठीक है। मतलब कि आप लोग लिखेंगे कि भाई 2010 में इतनी पॉपुलेशन थी, उसके बाद 11 में इतनी थी, 12 में इतनी थी, इसका पूरा एनालिसिस, एनालिसिस आप लोग सेकेंड और थर्ड पैराग्राफ में करेंगे, ठीक है। और फोर्थ पैराग्राफ में आप लोग इस पूरे, अ, जो भी आपने पूरे थ्रू आउट द पैराग्राफ जो भी लिखा है उसको कंक्लूजन, उसका एक कंक्लूजन देंगे, ठीक है। अगर आप लोगों ने चार पैराग्राफ लिख लिए तो आप लोग के एनालिटिकल पैराग्राफ के कंटेंट वाले पार्ट में 2 आउट ऑफ 2 मार्क्स आ सकते हैं, ठीक है। ये मैं आप लोग को बिल्कुल बेस्ट स्ट्रैटेजी बता रही हूँ कि कैसे आप लोग को एनालिटिकल पैराग्राफ अटेम्प्ट करना है। आप लोग को कहीं नहीं मिलेगी, कहीं इंटरनेट पे भी नहीं मिलेगी, ठीक है, because analytical paragraph is very new, ठीक है। Now we will solve 10 examples on analytical paragraph, okay. So जो, अ, 10 एग्जाम्पल्स होंगे एनालिटिकल पैराग्राफ में वो मैं नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करूंगी, because I think this video is already very long, ठीक है। ये 9 मिनट का वीडियो बन जाएगा, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं 10 एग्जाम्पल्स डिस्कस करूंगी रिलेटेड टू एनालिटिकल पैराग्राफ, ठीक है। तो वो वीडियो देख, देख, देखने के लिए आप लोगों को एनालिटिकल पैराग्राफ के बेसिक्स आने चाहिए, जो कि मैंने इस वीडियो में बताए हैं। Okay, so thank you and have a nice day.